बड़ों को नमस्कार, छोटों को प्यार, छोटी सी ज़िंदगी। आइए जुड़िए Bihari quest GS research centre के साथ। आज का टॉपिक है हमारा नवपाषाण काल नियोलिथिकल एज। इसके पहले पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल के बारे में डिस्कस कर लिया है। आज हम डिस्कस करेंगे नवपाषाण काल के बारे में। तो जो नवपाषाण काल है उसकी जानकारी हमें किसने दी, कब मिली, उसके बारे में सबसे पहले डिस्कस करते हैं। तो नवपाषाण काल के बारे में जो सर्वप्रथम जानकारी है वो हमें अठारह सौ पैंसठ में मिली और किसने दी थी? जॉन लुवाब महोदय ने दी थी। तो किसने दी थी? जॉन लुवाब महोदय के द्वारा नवपाषाण काल की हमें जानकारी दी गई और कब? अठारह सौ पैंसठ में, 1865 में। नेक्स्ट है कि नवपाषाण काल का पितामह किसे कहा जाता है? तो जॉन लुवाब महोदय को नवपाषाण काल का पितामह कहा जाता है। नेक्स्ट है, प्री हिस्टोरिक पुस्तक में नवपाषाणिक क्रांति शब्द का प्रयोग किया गया है। तो जो प्री हिस्टोरिक पुस्तक है उसमें नवपाषाण काल के लिए क्या शब्द का प्रयोग किया गया है? नवपाषाणिक क्रांति शब्द का प्रयोग किया गया है। तो आई होप आपको ये समझ आ रहा होगा। सबसे पहले हमने क्या डिस्कस किया कि जो नवपाषाण काल है उसकी जो जानकारी है वो किसने दी है? जॉन लुवाब महोदय ने दी और कब दी? अठारह सौ पैंसठ में। नवपाषाण काल का पितामह किसे कहा जाता है? जॉन लुवाब महोदय को नवपाषाण काल का पितामह कहा जाता है। और जो प्री हिस्टोरिक पुस्तक है उसमें नवपाषाणिक क्रांति शब्द का प्रयोग किया गया है नवपाषाण काल के लिए। नेक्स्ट अब हम डिस्कस करते हैं कि नवपाषाण काल की प्रमुख विशेषताएं कि क्या-क्या जो पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और उसके बाद नवपाषाण में क्या नई नई चीज़ें आई, तो उसके बारे में अब हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले है अग्नि का प्रयोग, उसके बाद है मृतभांड का जो प्रयोग था वो भी बहुत बड़े पैमाने पर होने लगा, निर्माण भी, और साथ में है पशुपालन का भी बड़े पैमाने पर लोग पशुपालन करने लगे। उसके बाद कृषि के कार्यों, सर्वप्रथम कौन सी खेती की गई। नेक्स्ट है पत्थरों पर पॉलिश करने का विकास आ गया और साथ में है पहिए का प्रयोग। तो सबसे पहले क्या है हमारी प्रमुख विशेषता? सबसे पहले है अग्नि का प्रयोग। तो जो नवपाषाण काल का मानव था उसने अग्नि का प्रयोग करना शुरू कर दिया। वैसे तो मध्य पाषाण काल में ही अग्नि का आविष्कार हो गया था, परंतु उस टाइम इसका जो प्रयोग था वो नहीं किया गया था। तो नवपाषाण काल में क्या था, अग्नि का प्रयोग होने लगा। जो भी मांस था जो मानव खाता था या जो भी फल थे, जो कंदमूल होते थे, जो भी वनस्पति थी, उसको पका के अब वो क्या करने लगा, मानव खाने लगा। मीन्स अब मानव क्या है, थोड़ा सभ्य हो गया। नेक्स्ट है मृतभांड का बहुत पैमाने पर निर्माण होने लगा, निर्माण किया जाने लगा। जो मृत भांड मीन्स जो मिट्टी के जो भी बर्तन बनाए जाते थे, उसका जो निर्माण है वो क्या था, मीन्स उद्योग जो थे वो लगने लग पड़े। नेक्स्ट है पशुपालन। तो जो पशु पालने का जो कार्य था नवपाषाण में, वो भी बढ़ गया। नेक्स्ट है कृषि का कार्य। तो कृषि संबंधी कार्य भी नवपाषाण में किए जाने लगे और सर्वप्रथम यहाँ से हमें जौ की खेती का प्रमाण मिलता है। किसकी खेती का? जौ की खेती का प्रमाण मिलता है। नेक्स्ट है जो पत्थर बर्तन बनाए जाते थे या जो भी पत्थर बनाए जाते थे, उससे क्या किया, पॉलिश का विकास करने लगे। जो भी औजार बनाए जाते थे पत्थरों से या जो भी बर्तन बनाए जाते थे, उसमें क्या किया जा रहा था, पत्थरों पॉलिश किया जा रहा था। नेक्स्ट था पहिए का प्रयोग। तो इस काल का मानव क्या था, पहिए का भी प्रयोग करने लग पड़ा था। साथ में जो पहिया था वो किसका बनाया जाता था, तो लकड़ी और पत्थर का पहिया बनाया जाता था। और जो पहिया था वो सिर्फ इस तरह से ही था, उसमें किसी भी तरह इस तरह से नहीं था जो नवपाषाण का हमारा पहिया था। तो I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। तो क्या-क्या विशेषताएं हैं एक बार फिर से डिस्कस करते हैं। अग्नि का प्रयोग आ गया नवपाषाण काल में। मिट्टी का जो बर्तन बनाए जाते थे या मिट्टी के जो बर्तन बनाए जा रहे थे, उसका जो निर्माण है वो बहुत बड़े पैमाने पर होने लगा। पशुपालन भी लोग करने लग पड़े थे, कृषि के कार्य भी हो रहे थे, साथ में पत्थरों पर पॉलिश का विकास हो रहा था। जो भी बर्तन बनाए जाते थे, जो भी औजार बनाए जा रहे थे, उन पर क्या किया जा रहा था, पॉलिश किया जा रहा था। और पहिए का प्रयोग भी आ गया था। और जो पहिया था वो सिर्फ लकड़ी और पत्थर का था। नेक्स्ट है अब हम कि कौन-कौन से ऐसे प्रमुख स्थल थे जहां से हमें नवपाषाण के और भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो सबसे पहले है मेहरगढ़। और मेहरगढ़ से कहाँ पर पड़ता है, ये पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में बोलन नदी नदी घाटी के किनारे स्थित है। तो आपसे पूछ सकता है कि मेहरगढ़ कहाँ पर है, पश्चिमी बलूचिस्तान, पूर्वी बलूचिस्तान, दक्षिणी बलूचिस्तान। तो इसका जो आंसर आएगा वो है दक्षिणी बलूचिस्तान में स्थित है। जो मेहरगढ़ है पाकिस्तान के जो दक्षिणी बलूचिस्तान प्रांत है वहाँ पर स्थित है। और कौन सी नदी है, बोलन नदी घाटी के किनारे स्थित है। और इस स्थल की जो खोज थी वो किसने की थी, जो मेहरगढ़ था इस स्थल की खोज जे फ्रांसोया ने की थी। जो जे फ्रांसोया थे ये भारतीय नहीं थे, ये कौन थे, एक फ्रांसीसी थे। तो किसने खोज की थी, मेहरगढ़ की जे फ्रांसोया ने की थी।
और ये कहाँ के थे? एक फ्रांसीसी थे। और यहाँ से हमें क्या क्या साक्ष्य मिले हैं? मीन्स मेहरगढ़ से हमें कौन कौन से साक्ष्य मिले हैं? तो गेहूँ का साक्ष्य मिला है, जौ का मिला है और कपास की खेती का साक्ष्य मिला है। और कपास की खेती का जो साक्ष्य है ये भारत का ही नहीं पूरे विश्व का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य है। तो क्या है, कपास की खेती का जो ये साक्ष्य है भारत का ही नहीं पूरे विश्व का ही ये क्या है, प्राचीनतम साक्ष्य है। और इस क्षेत्र में जो मेहरगढ़ था यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में गेहूँ की जो मात्रा थी या गेहूँ का जो उत्पादन था वो होता था, इसीलिए इस क्षेत्र को रोटी की टोकरी भी कहा जाता है। तो रोटी की टोकरी के नाम से किसे जाना जाता है? मेहरगढ़ को जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या था, गेहूँ का उत्पादन अधिक मात्रा में होता था। और साथ में और क्या क्या हमें क्या क्या याद रखना है मेहरगढ़ से, तो कहाँ पर है? पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में बोलन नदी घाटी के किनारे। और खोज किसने की? जे फ्रांसोया ने की थी। यहाँ से हमें क्या साक्ष्य मिले हैं? गेहूँ, जौ और कपास की खेती का साक्ष्य मिला है। और जो कपास की खेती का साक्ष्य है वो भारत का ही नहीं पूरे विश्व का प्राचीनतम साक्ष्य है। और मेहरगढ़ को और क्या कहा जाता है? रोटी की टोकरी भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा गेहूँ की मात्रा क्या क्या था, उत्पादन होता था। नेक्स्ट है हमारा बुर्ज होम। और बुर्ज होम कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर संघ शासित प्रदेश में ये स्थित है। और इसकी जो बुर्ज होम की जो खोज थी वो किसने की थी? डी टेरा एवं पीटरसन ने की थी। तो किसने की थी? डी टेरा एवं पीटरसन ने 1935 में बुर्ज होम नामक स्थान की खोज की थी। और ये जम्मू संघ शासित जो हमारा प्रदेश है वहाँ पर स्थित है। और यहाँ से हमें क्या साक्ष्य मिला है? मालिक के साथ कुत्ते दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है। कहाँ से मिला है ये? बुर्ज होम से हमें ये सारे साक्ष्य मिले हैं। नेक्स्ट है गर्तावास का साक्ष्य भी हमें कहाँ से मिला है? बुर्ज होम से ही मिला है। गर्तावास का साक्ष्य मीन्स जो गड्ढा खोदकर जिसमें नीचे घर बनाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? गर्तावास कहा जाता है। तो इसका जो साक्ष्य है वो हमें कहाँ से मिला है? बुर्ज होम से मिला है। और बुर्ज होम कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर जो कि हमारा यूटी है वहाँ पर है। और खोज किसने की थी? डी टेरा एवं पीटरसन ने की थी 1935 में। और यहाँ पर दो ही एविडेंस मिले हैं, एक है मालिक के साथ कुत्ते जब दफनाए जाने का साक्ष्य और दूसरा है हमारा गर्तावास का साक्ष्य। नेक्स्ट है कोल्डी हवा, तो कोल्डी हवा प्रयागराज के पास बेलन नदी घाटी में स्थित है। कहाँ पर है कोल्डी हवा? प्रयागराज के पास बेलन नदी जो घाटी है वहाँ पर हमारा कोल्डी हवा स्थित है। और यहाँ से हमें किस चीज़ का साक्ष्य मिला है? तो धान की खेती का प्रमाण मिला है। किसका प्रमाण मिला है? धान की खेती का। तो कहाँ से मिला धान की खेती का? जो है कोल्डी हवा से। और कोल्डी हवा कहाँ पर है? प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है और बेलन नदी घाटी में स्थित है। I hope आपको ये समझ आया होगा। नेक्स्ट है, इसके कुछ प्रमुख तथ्य हैं जो हमारे एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले क्या है कि मानव के द्वारा सर्वप्रथम अनाज कौन सा था? तो ये था हमारा जौ। मानव द्वारा सर्वप्रथम कौन सा अनाज प्रयोग किया गया था? जौ था। सेकंड है, मनुष्य द्वारा प्रयुक्त प्रथम धातु कौन थी, कौन सी है या कौन सी थी? तांबा धातु। भीमबेटका मध्य प्रदेश रायसेन जिले में स्थित है। जो भीमबेटका है वो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है और इसकी जो खोज थी वो उन्नीस सौ सतुंजा में 1957 में प्रोफेसर, प्रोफेसर विष्णुधर वाडकर ने महोदय ने की थी। नेक्स्ट है, स्तंभ गर्त या फिर गर्तावास का जो तात्पर्य है वो आवास स्थल से है और ये आधुनिक बंकर के समान आवास स्थल था। I hope आपको ये समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट है, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और Subscribe करें।